Hello bakers, Punamscookingandbaking में आप सबका स्वागत है। तो यहाँ पे मैंने ना प्रॉलिन बना लिया है, बटर स्कॉच प्रॉलिन, और इतना सॉलिड बना है ना, अगर इसे मैं पटक रही हूँ तो कितनी बढ़िया सी नॉइस आ रही है इसकी। तो दोस्तों घर में जो मैं प्रॉलिन बनाती हूँ ना, बिल्कुल कड़वा नहीं लगता। कई बार हम कैरेमल बनाते हैं, बादाम ऐड करते हैं तो कड़वा कड़वा सा हो जाता है, बट ना मैं थोड़ा दूसरी रेसिपी से बनाती हूँ, काफ़ी बढ़िया प्रॉलिन बन जाती है। अगर आपको उसकी डिटेलिंग रेसिपी चाहिए तो आप मुझे कमेंट करें तो मैं ज़रूर रेसिपी शेयर करूँगी। और हाँ, इसे अच्छे से ना मैंने बेलन से ही कूट लिया है और 1 किलो के लायक ना ये काफ़ी सारा मेरा प्रॉलिन रेडी हो गया है 10-12 बादाम से ही। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा बटर स्कॉच क्रस्ट ले लिया है। हमेशा ना मैं होममेड यूज़ करती थी, बट अभी 2-3 बार से मैंने भी छोटी बॉटल ला ली है, क्योंकि ना वो उसमें क्रीम डलती है तो काफ़ी दिनों तक रखना ना पॉसिबल नहीं हो पाता है, तो उससे अच्छा बाज़ार का सही है। और यहाँ पे मुझे 2 टियर केक चाहिए, केक बनाना है, तो मैंने एक स्पॉन्ज रेडी किया है 6 इंच के केक टिन में। ये ना 250 ग्राम का है और मुझे हाइटेड केक चाहिए, इसलिए मैंने 6 इंच का केक टिन इस्तेमाल किया है। और दूसरा वाला ना मैंने 4 इंच के केक टिन में बनाया था, लगभग 80 ग्राम प्रीमिक्स से, है ना। तो मतलब एक 0.75 किलो और एक 250 ग्राम का मेरा स्पॉन्ज रेडी हो चुका है केक के लिए। और क्रीम का मैं ना कोई वेट नहीं करती, बस ना जितना मुझे चाहिए होता है उससे मैं ज़्यादा ही ले लेती हूँ, क्योंकि मैं ज़्यादा क्रीम इस्तेमाल करती हूँ। थोड़ा बहुत बच जाता है तो चल जाएगा, बट ना कमी हो जाता है तो फिर डबल फेंटना, उससे अच्छा ना मैं बिल्कुल एजेक्ट क्रीम ना यूज़ नहीं करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने फर्स्ट लेयर अच्छे से लेयरिंग करना शुरू कर दिया और प्रॉलिन भी मैंने यहाँ पे डाल दिए हैं। और सच में ये प्रॉलिन क्रंच जो है ना काफ़ी बढ़िया बनता है, आप ऐसे भी खा सकते हैं ना चिक्की की तरह, बहुत बढ़िया टेस्टी बनता है, बिल्कुल कड़वा नहीं लगता है। तो तीनों लेयर्स मैंने रख दिए हैं। और दोस्तों क्रम कोट करके ना हमें फ्रिज में सेटिंग के लिए केक को रखना बहुत ज़रूरी होता है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ना। अगर हम ना क्रम कोट करने के बाद में फ्रिज में सेट नहीं करेंगे ना तो हमारे केक जो बाद में ना थोड़ा सा क्रैक आ जाता है, क्रीम में क्रैक्स आ जाती है, मुझे ऐसा पर्सनली लगता है। ठीक है, तो आप सेट करेंगे तो क्रम जो है ना फाइनल आइसिंग में बिल्कुल नहीं निकलते हैं, तो क्रम कोटिंग करनी भी बहुत ज़रूरी होती है। ठीक है, तो इसे ना आप आधा घंटा रख सकते हैं, एक आधा घंटा से ज़्यादा रख सकते हैं, ओवरनाइट रख सकते हैं, जिस प्रकार से आपके पास केक के ऑर्डर आते हैं। और कभी-कभी हड़बड़ी वाला ऑर्डर आता है तब भी ना 5 मिनट करीब आप फ्रीजर में बिल्कुल रखे ही रखे, मैं ऐसा करने की कोशिश करती हूँ, है ना।
तो यहाँ पे मैंने फाइनल फिनिशिंग करना शुरू कर दिया है। और दोनों के दोनों केक ना एक ही मतलब हाइट में एक ही जैसे बने थे। तो आप कोशिश की करें, 2 टियर केक भी बना रहे हैं ना तो हाइट में दोनों के दोनों बिल्कुल बराबर हो, थोड़ा बहुत अंतर चलेगा, आधा इंच एक आध इंच का, बट बहुत ज़्यादा अंतर नहीं होना चाहिए। तो अब इसे मैंने फिनिशिंग करके रख दिया है। और दूसरा वाला जो केक है ना उसमें थोड़ा सा मैंने यहाँ पे ग्रीन कलर एक ड्रॉप लेके शेडेड वाला इफेक्ट देना स्टार्ट कर दिया है, क्योंकि जो डिज़ाइन मैंने कस्टमर को भेजी थी ना तो वो वाली मैं कई बार बना चुकी हूँ, तो मैंने सोचा मैं कुछ इस बार अलग ट्राई करूँगी। तो हाँ दोस्तों, आज मैं बनाने वाली हूँ जंगल थीम केक और पेपर के जो टॉपर्स आसानी से मार्केट में मिल जाते हैं ना उसी से ही, क्योंकि ना मैं foundant का काम नहीं करती, foundant से भी काफ़ी बढ़िया ना एनिमल्स वगैरह बन जाते हैं, तो उसमें टाइम भी लगता है और कॉस्ट भी उसकी बढ़ जाती है। और मैं छोटे से गांव में रहती हूँ ना, तो कोई 1 kg cake का अगर मैं ज़्यादा पैसा चार्ज करूँगी तो बिल्कुल नहीं देंगे, है ना। तो यहाँ पे ये तो हो गया फिनिशिंग। तो अब एक के ऊपर दूसरा केक रखने की बारी है। देखिए बहुत आसान तरीके से जैसे मैं दिखा रही हूँ हो जाता है, बिल्कुल घबराने की बात नहीं है। बस एक स्टिक लेनी है, स्केल से उठा दिया मैंने और बस रख दिया। और हाँ, 2-3 ना डॉवल्स या स्टिक डालना ना भूले। स्टिक से एक बात मुझे याद आई है, आजकल बर्थडे बॉय या गर्ल्स के मुंह पे केक मारने का जो चलन है ना, तो कृपया आप वो ना करें, क्योंकि हम लोग ना टूथपिक वगैरह स्टिक वगैरह डालते हैं तो चेहरे या आंखों में चुभ सकता है। लेकिन हाँ, थोड़ा क्रीम निकाल के हाथों में लगाना बनता है, हाथों से निकाल के चेहरे में आप लगाइए, ठीक है। पूरा केक बिल्कुल चेहरे पे ना मारे या कहीं पर भी ना मारे। यहाँ पे मैंने ना ब्लू वाला न्यूट्रल जेल रेडी कर लिया था, ये वाला थोड़ा सा ना पतला मैंने रेडी किया है। इसे मैं वाटरफॉल का ना एक इफ़ेक्ट देने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैंने स्क्रैपर भी ले लिया, पहले तो ड्रॉप कर लिया है, उसके बाद ना स्क्रैपर से बहुत हल्के हाथों से और बहुत आराम से हमें ये काम करना होता है, क्योंकि कई केक ना बहुत जल्दी बन जाते हैं, बट ऐसे जो थीम केक वगैरह होते हैं ना थोड़ा पेशेंस की ज़रूरत होती है, ज़्यादा टाइम देना पड़ता है, ज़्यादा मेहनत हमें करना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे ना नीचे भी मैं डाल दूँगी, वाटरफॉल का इफेक्ट मस्त वाला आने वाला है, आप देखते रहिए केक कैसा बनने वाला है। तो ये वाला ना थोड़ा मैंने बताया ना पतला वाला है, गाढ़ा वाला ना मैंने अलग से न्यूट्रल जेल रखा हुआ है, वो मैं बाद में इस्तेमाल करूँगी, ठीक है। तो इससे भी अच्छे से हम स्क्रैपर से फैला लेते हैं, हो गए ना बढ़िया से। और यहाँ पे ना मैंने ये वाला जो ऊपर मैं डाल रही हूँ ना वो गाढ़ा वाला है, क्योंकि मैं नहीं चाहती वो इधर से उधर बहे, तो थोड़ा मैंने थिक वाला ही न्यूट्रल जेल ले लिया है, ठीक है। तो ये ना थोड़ा सा मैं झील जो नहीं होता है अपना झील का झील है, उसके नीचे फिर वाटरफॉल झरना बह रहा है, वैसा वाला इफेक्ट देने की कोशिश करी है। अगर आपको मेरी ये कोशिश पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके जाएं।
और यहाँ पे मैंने ना ग्रीन वाला न्यूट्रल जेल ले लिया और साइड में ड्रिपिंग इफेक्ट दे दिया है। मैंने बताया ना मैं थोड़ा न्यू टाइप से जंगल थीम का इस बार बना रही हूँ केक। अगर अच्छा लगा आपको तो बिल्कुल ज़रूर ज़रूर कमेंट बिल्कुल करें दोस्तों, है ना। और एक बात मैं ज़रूर बोलना चाहूँगी, आजकल ना सभी यूट्यूबर्स एक दूसरे का साथ दे रहे हैं, सभी को सपोर्ट कर रहे हैं। तो आप सभी या हम सभी जो YT family है, जो यूट्यूबर्स है ना, प्लीज़ एक दूसरे को सब्सक्राइब करें, अच्छे अच्छे कमेंट लिखें और गंदे कमेंट बिल्कुल ना करें, है ना। हेट कमेंट्स वगैरह होते हैं ना, बिल्कुल ना करें। तो यहाँ पे मैंने ग्रास नोजल से बनाना स्टार्ट कर दिया है। और ना मेरे पास जो ये वाला है ना ग्रीन कलर, देखिए काफ़ी डार्क है। मैंने न्यूट्रल जेल में ना बस 1 ड्रॉप डाला था, बट इतना गाढ़ा हो गया। मैंने फिर वाइट कलर भी उसमें मिलाया था, बट नहीं काफ़ी ज़्यादा ग्रीन हो गया है। तो दूसरा वाला जो ग्रीन आता है ना वो बढ़िया लगता है, वो मेरे पास नहीं था तो मुझे यही इस्तेमाल करना पड़ा। तो मैंने ऊपर भी ना ग्रास नोजल से रैंडम रखना स्टार्ट कर दिया। जो है ना मैं पूरा का पूरा ऊपर अप साइड भरने वाली हूँ, है ना, बिल्कुल ग्रास जैसे दिखना चाहिए। और बॉर्डर भी मैंने इससे कंप्लीट कर दिया और नीचे का बॉर्डर भी मैं ग्रास नोजल से ही कंप्लीट कर दूँगी। और एक बात, बहुत इम्पॉर्टेंट बात, मैंने ना कभी सोचा नहीं था कि मैं 500 सब्सक्राइबर भी मैं कभी कंप्लीट कर पाऊँगी, क्योंकि जितने हैं ना मेरे सारे रैंडम मेरे वीडियो देख के किए हुए सब्सक्राइबर ही हैं। तो उन सभी का बहुत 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 धन्यवाद कि अभी मेरे 650 करीब ना सब्सक्राइबर हो चुके हैं। मैंने कभी भी नहीं सोचा था यार सच में, इसलिए तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। तो यहाँ पे मैंने साइड में भी 2-3 जगह ग्रास नोजल से रैंडम रखना स्टार्ट कर दिया ताकि थोड़ा ना झाड़ी का इफेक्ट आ जाए। और देखिए यहाँ पे ना थोड़ी सी गड़बड़ी हो चुकी थी दोस्तों <laughs> तो उसे मैंने ठीक कर लिया। और यहाँ पे मैंने ना रेड कलर का न्यूट्रल जेल कहीं कहीं पे एक एक ना ड्रिप रख दिया है ताकि ना थोड़े फ्लावर्स है वैसे दिखाई दे। मुझे मन तो बहुत कर रहा था कि मैं ट्री फ्लावर्स वगैरह बनाऊं, बट ना कई सारे जो लास्ट टाइम मैंने बनाए थे ना सब में मैं वैसा ही बना चुकी थी, तो इस बार मैं वैसा नहीं बना रही हूँ। मतलब येलो रेड ऐसे फ्लावर्स मैंने रखे थे। और यहाँ मैंने एक झाड़ी बना दी है लीप नोजल का इस्तेमाल करके। देखिए मैं जैसे बता रही हूँ ना, बस रैंडम मैंने लीप उठाना स्टार्ट कर दिया कहीं से भी, तो एक ना झाड़ी के जैसे ये शेप बन जाएगा। तो आप जितने चाहे उतने रख सकते हैं, बट ना मैं ज़्यादा नहीं रखूँगी, 2 ही रखूँगी।
एक तो मैंने अप साइड में रखा और एक यहाँ पे रख दिया, बस हो गया। और इतना बढ़िया लग रहा था ना ये झाड़ी का इफेक्ट जो था ना। और यहाँ पे मुझे थोड़ा सा कमी लग रहा था तो मैंने डार्क वाला थोड़ा सा न्यूट्रल जेल डाल दिया ताकि लाइट डार्क शेडेड जैसे ना हमारा जो वाटरफॉल है ना वो दिखाई दे। और दोस्तों ये केक ना सच में काफ़ी अच्छा लग रहा था। और देखिए यहाँ पे मेरे पास ना दो टाइप से टॉपर्स हैं, एक तो सिंगल पीस वाला है और एक ना सेट वाला है। सेट वाले में पूरे एनिमल्स है और ये सिंगल सिंगल वाला ही ना मैं इस्तेमाल करने वाली हूँ, क्योंकि यहाँ पे बढ़िया से ना टूथपिक में लगे हुए हैं तो आराम से मुझे लगाते बन जाएंगे। और मैंने ना काफ़ी सारे जंगल थीम वाले टॉपर्स रखे हुए हैं क्योंकि अधिकतर इसी के ऑर्डर आते हैं। बट अभी कभी-कभी ना डिमांड ना अजीबोगरीब मतलब नए नए चीज़ों की हो जाती है। तो मैं तो छोटे से गांव में रहती हूँ ना, तो सिटी मुझे जाना पड़ेगा। अगर एक दो दिन पहले आए तो मैं अरेंज कर सकती हूँ, बट सेम डे आता है ना तो अरेंज करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो कई ऑर्डर्स ना मुझे मना करने पड़ते हैं, चला जाता है मेरे हाथ से वो ऑर्डर, क्योंकि कई बोलते हैं। अभी लास्ट टाइम सिंघम, लिटिल सिंघम का आया था तो मैंने बोला कि अगर आप कल बोलते तो मैं अरेंज कर लेती, बट अभी आप कॉल करके मुझे शाम तक बोलेंगे बनाना तो वो पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे मैंने कुछ नए एनिमल्स रखने शुरू कर दिए और इतने क्यूट क्यूट से एनिमल्स है ना, मुझे ये केक इतना प्यारा लग रहा था ना, ये कितने प्यारे प्यारे से हैं सब ना, बेबी एनिमल्स के जैसे ही लग रहे हैं, कितने क्यूट लग रहे हैं सच में। तो बच्चे तो खुश होने ही वाले हैं, क्योंकि ना मुझे जब इतना अच्छा लग रहा है तो बच्चे देखेंगे तो उनको तो बड़ा मज़ा आएगा। और ये स्टिक निकाल के ना बच्चे बाद में इस टॉपर से खेल भी सकते हैं, तो वैसे ही उनको बहुत और मज़ा आने वाला है। तो यहाँ पे ना मैं 5 से 6 एनिमल्स रख दूँगी। और दोस्तों यहाँ पे मैंने एक बटरफ्लाई भी ना लगा ही दिया, क्योंकि मुझे लग रहा था कि हाँ एक रखना तो बनता है। तो उसमें एक ना तार लगा हुआ है तो वो मैं अलग निकाल देती हूँ और थोड़ा सा फोल्ड कर दूँगी इसे, और बस इसे स्टिक कर देते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आपको ये केक का डिज़ाइन पसंद आया है तो बिल्कुल लाइक करके जाओ, और कोई कमेंट है, कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे पूछ सकते हो, ठीक है, मैं ज़रूर आंसर करूँगी। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए केक के डिज़ाइन के साथ में। तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे, अपना ध्यान रखें। चलिए, राधे राधे।